Hello everyone, welcome to India Jobs Hub. तो फ्रेंड्स, यहाँ पर रेलवे भर्ती 2021 का Notification जारी कर दिया गया है। सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगी कि इसमें टोटल 17 पोस्ट निकाली गई हैं, जो कि कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर रहने वाली हैं, जिसमें GDMO, lab technician, radiology, x-ray technician और लैब असिस्टेंट की यहाँ पर वैकेंसी रहने वाली है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर बहुत ही अच्छी Salary पैकेज आपको मिलने वाला है। तो चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट की तरफ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं सेंट्रल रेलवे की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुकी हूँ। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, चलते हैं Notification की तरफ। तो यहाँ पर Notification डाउनलोड करने के लिए आपको अबाउट अस पर क्लिक करना है। आपके सामने इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको डिवीज़न्स पर क्लिक करना है। डिवीज़न्स पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं डिवीज़न्स में नीचे यहाँ पर नागपुर पर आपको क्लिक करना है। नागपुर पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर पर्सनल पर क्लिक करना है। आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं नोटिफिकेशंस। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर मेडिकल प्रैक्टिशनर और पैरामेडिकल स्टाफ के लिए नागपुर डिवीज़न सेंट्रल रेलवे के द्वारा यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है। तो फ्रेंड्स, मैं इसे ओपन करके भी आपको दिखा देती हूँ। इस पीडीएफ को आप लोगों को डाउनलोड कर लेना है। Notification. तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यह वैकेंसी कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर रहने वाली है। आप लोगों को यहाँ पर कोविड नाइन्टीन पेशेंट को हैंडल करना होगा in divisional railway hospital central railway of Nagpur division में। तो फ्रेंड्स, अब यहाँ पर बात करेंगे वैकेंसी की। तो यहाँ पर पहली पोस्ट जीडीएमओ यानी MEDICAL OFFICER की निकाली गई है, जिसमें ओपन मार्केट और central state government retire candidates भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ओपन मार्केट के लिए अप टू 53 एज लिमिट मांगी गई है, जबकि रिटायर्ड के लिए यहाँ पर आपकी एज बिलो 65 ईयर्स रखी गई है। अब यहाँ पर बात करेंगे क्वालिफिकेशन की। तो जीडीएमओ पोस्ट के लिए यहाँ पर आपके पास एमबीबीएस होना चाहिए। यहाँ पर टोटल इलेवन वैकेंसी निकाली गई हैं। ओपन मार्केट के लिए यहाँ पर सेवेंटी फाइव थाउजेंड आपकी सैलरी रहने वाली है और रिटायर्ड के लिए यहाँ पर फोर्टी सिक्स थाउजेंड आपकी सैलरी रहेगी। अब यहाँ पर बात करेंगे पोस्ट सेकंड। अब यहाँ पर बात करेंगे लेबोरेटरी टेक्नीशियन असिस्टेंट की। तो यहाँ पर ओपन मार्केट के लिए एज लिमिट अट्ठारह से तैंतीस ईयर रखी गई है, जबकि रिटायर्ड के लिए यहाँ पर बिलो सिक्सटी फाइव ईयर्स रखी गई है। यहाँ पर टोटल थ्री वैकेंसी निकाली गई हैं। आपके पास यहाँ पर टेन प्लस टू यानी इंटर, साथ ही साथ यहाँ पर आपने आपके पास डिप्लोमा डी एम एल टी होना चाहिए और यहाँ पर कम से कम आपके पास डी एम एल टी का ड्यूरेशन वन ईयर का होना चाहिए और आपने यहाँ पर ट्रेनिंग फुल टाइम की हो। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपकी मंथली इनकम इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये रहने वाली है। साथ ही साथ सेंट्रल रेलवे बोर्ड की तरफ से आपको एडिशनल भत्ते भी यहाँ पर दिए जाएंगे। अब यहाँ पर बात करेंगे पोस्ट नंबर थ्री की। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर रेडियोलॉजी एक्स रे टेक्नीशियन की यहाँ पर पोस्ट निकाली गई है। ओपन मार्केट के लिए यहाँ पर उन्नीस से तैंतीस ईयर एज मांगी गई है, जबकि रिटायर्ड के लिए यहाँ पर बिलो सिक्सटी फाइव ईयर्स रहने वाली है। यहाँ पर टोटल थ्री पोस्ट निकाली गई हैं। आपके पास यहाँ पर टेन प्लस टू और साथ ही साथ रेडियोग्राफी और एक्सरे टेक्नीशियन का दो ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, अब यहाँ पर बात करेंगे सैलरी की। तो यहाँ पर आपको उनतीस हज़ार दो सौ रुपये प्लस एडिशनल भत्ते दिए जाएंगे। अब यहाँ पर बात करेंगे कि आप लोगों को अप्लाई किस तरह से करना है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को एप्लीकेशन का फॉर्मेट और डॉक्यूमेंट्स दी गई ईमेल आईडी पर सेंड करना है। तो फ्रेंड्स, देखते हैं एप्लीकेशन फॉर्मेट को। तो फ्रेंड्स, इस एप्लीकेशन फॉर्मेट के साथ आपको रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स अटैच्ड कर कर इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर ईमेल के माध्यम से भेजना है। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं application for the post of. तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उसका यहाँ पर आप विवरण देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी रिसेंट पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो लगाना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आप लोगों को यहाँ पर अपना नाम ब्लॉक लेटर्स में लिखना है। उसके बाद यहाँ पर अपने फादर्स का name, community, male female, married unmarried, date of birth, education qualification, एडिशनल क्वालिफिकेशंस, आपको यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, एक्सपीरियंस, अगर आपने यहाँ पर एमबीबीएस किया है तो उसकी सारी यहाँ पर डिटेल्स आप लोगों को फिल करनी है। यहाँ पर आप लोगों को permanent address with pin code, यानी आपको अपना परमानेंट एड्रेस साथ ही साथ आपके एरिया का जो भी पिन कोड है उसको यहाँ पर डालना है। करस्पॉन्डेंस एड्रेस, तो फ्रेंड्स अगर आप कहीं और का भी एड्रेस यूज़ करते हैं तो उसको भी यहाँ पर डाल सकते हैं। आप लोगों को यहाँ पर अपने email address, mobile number, WhatsApp number और जो भी आप डॉक्यूमेंट अटैच करेंगे उसके बारे में यहाँ पर आपको डिटेल देनी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर उसके बाद आप लोगों को अपना साइन कर देना है। तो इस फॉर्मेट को फिल करके आप लोगों को अपने डॉक्यूमेंट्स के साथ ईमेल पर सेंड कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ईमेल आईडी दी गई है, तो इस ईमेल आईडी पर आप लोगों को 16 अप्रैल तक आवेदन कर देना है। अब यहाँ पर बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसेस की। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी कैंडिडेट शॉर्टलिस्टेड होंगे उनको उनके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर मेल कर मेल कर दिया जाएगा या फिर आपको मैसेज के माध्यम से बता दिया जाएगा कि यहाँ पर आपका इंटरव्यू कंडक्ट होगा। तो फ्रेंड्स इंटरव्यू कंडक्ट होने के बाद यहाँ पर आप लोगों को ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।